जीनियस जो है ना, इसके कई सारे मतलब होते हैं, बहुत सारे लोग अलग अलग मीनिंग निकालेंगे, लेकिन ये जो जीनियस है ना, इसका एक डेफिनेशन ना बहुत अलग है जो मैं सोचता हूं। जीनियस का मतलब होता है कोई भी टॉपिक, कोई भी चीज, कोई भी ऑब्जेक्ट के गहराई के अंदर घुसना और उसको इस प्रकार समझ लेना कि किसी ने ना उसको समझाओ, ठीक है। जैसे कि आपने आ, देखा है कि एक इलॉन मस्क है, रिचेस्ट पर्सन है, उन्होंने एक कंपनी बनाई थी स्पेसएक्स, जिसमें कॉन्सेप्ट ये था कि जो रॉकेट होगा, जो सैटेलाइट्स को रॉकेट लेके जाता है, आपको पता है कॉन्सेप्ट क्या होता है कि एक रॉकेट होता है, लॉन्चर बोलते हैं इसको, और इसके ऊपर टिप के ऊपर एक सैटेलाइट रखा जाता है और सैटेलाइट को हमें पृथ्वी के बाहर स्पेस में छोड़ा छोड़ना होता है। अलग अलग टाइप के सैटेलाइट्स का यूज होता है, आपने मिशन मंगल देखा होगा, उसमें कैसा होता है। तो ये जो रॉकेट है, जब इसको लेके जाता है सैटेलाइट को और वो छोड़ता है उसको स्पेस में, तो ये रॉकेट जो है ना, ये भी वहां पे जाके डिस्ट्रॉय हो जाता है। मतलब ये करोड़ों से बनने वाला, लगभग 400 500 करोड़, हजार हजार करोड़ से बनने वाला ये रॉकेट एंड that satellite, ये जब जाता है तो उतना पैसा नुकसान होता है। तो यार इलॉन मस्क ने क्या सोचा, मतलब उसी को मैं बोलूंगा रियल जीनियस। आज के दिन का जीनियस कौन है? इलॉन मस्क। उसने सोचा, क्या सोचा कॉन्सेप्ट कि यार एक ऐसा रॉकेट हम बनाएंगे कि ये रॉकेट सैटेलाइट को लेके जाएगा, स्पेस में लेके गया, सैटेलाइट को छोड़ दिया स्पेस में, और वापस से वो जो स्पेस था जिसमें रॉकेट गया है, सैटेलाइट को छोड़ दिया, उसका काम हो गया, वो वापस से जो रॉकेट है वो घूम के अपने पोजीशन में अर्थ के ऊपर जहां से लॉन्च हुआ है वो घूम फिर के वापस से आ जाएगा। तो जो कोऑर्डिनेट्स उसको दिए हुए थे वो कोऑर्डिनेट्स पे वापस से आके लौट गया। तो इससे क्या हुआ, सिर्फ सैटेलाइट गया और जो भी पैसा लगा था इस रॉकेट को बनाने के लिए वो वापस से लौट आया, मतलब आपका ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। तो इसी को तो मैं बोलूंगा जीनियस।